नमस्कार दोस्तों, आज के इस सेशन में जो कि बारहवां सेशन है ईवीजीसी और नेट के पीवाईक्यूज़ का, हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। आज के क्वेश्चन है बड़े ही लाजवाब, और जैसा कि आपको पता है कि जो प्रीवियसली पेपर हुआ था उसके अंदर ऑलरेडी बच्चों का बहुत बढ़िया स्कोर भी है और बच्चों ने जिस तरीके से इस कोर्स को सराहा है और वो बहुत काबिल तारीफ़ है। एंड हमें लगता है कि शायद ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे लिए इस लेवल पे एक सपोर्ट आप लोग दिखा रहे हैं कि हम ऑलरेडी दो बैच बंद कर चुके हैं, उनमें एडमिशन नहीं है और थर्ड बैच को हमने चालू किया है। तो यस, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है आप लोगों के साथ में। Good evening sir, TGT special education का एग्ज़ाम कब होगा सर, प्लीज़ रिप्लाई। बेटा नवंबर में नहीं होगा, अब ये एग्ज़ाम शायद मई और जून के आसपास होगा। बट मैं थोड़ा घबराता हूँ ऐसी अनाउंसमेंट करने से, because D triple S B बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल बोर्ड है। हालांकि हमें इंफॉर्मेशन तो है लेकिन बहुत पुख्ता नहीं है, इसलिए एक दो दिन इंतज़ार कर लीजिए तो कंफर्मेशन दे दूँगा। हम एक ऐसे दौर में हैं, लोग अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी इंफॉर्मेशन शेयर कर देते हैं। पिछले कुछ पंद्रह बीस दिन में मेरे पास में सौ से ज़्यादा कॉल हैं और बच्चे ये कह रहे हैं कि सर आप देर क्यों कर रहे हैं केवीएस का इंटरव्यू बैच चलाने में, वो नौ तारीख से इंटरव्यू चालू हैं। मैंने उनको बोला कि दस तारीख को तो बेटा रिज़ल्ट आएगा, आप नौ तारीख से इंटरव्यू कैसे करवा रहे हो, और इंटर रिज़ल्ट के बाद भी टाइम लगेगा। तो बच्चे कह रहे हैं कि नहीं सर वो तो नौ तारीख से इंटरव्यू है और पता नहीं मतलब कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन, बट एक्चुअली में ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन डिसेमिनेट करनी नहीं चाहिए जिसमें क्लैरिटी ना हो। हमारा यही मानना है, उससे आपका भी जीवन <laughs> भारित होता है और हमारा भी होता है। अब ये पता नहीं कि किसने इन्फॉर्मेशन की है, तो आ, मैं सभी लोगों से एक बहुत ही विनम्रता से ये निवेदन करूंगा कि अगर कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन इस दौर में अगर कहीं से भी मिल रही है तो कृपया उसको अपने पास तक रखें और ये एक्सपेक्ट ना करें कि उस इन्फॉर्मेशन के लिए हम कोई क्लैरिफिकेशन देंगे। मतलब मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरा दिन और रात का चैन उड़ा दिया आप लोगों ने।
आ, मैं अपनी इन्फॉर्मेशन बड़ी क्लियरली देता हूँ। मैंने बोता बोला था कि आठ नौ तारीख में दे दूँगा। इतनी इन्फॉर्मेशन मेरे पास में है कि शायद एग्ज़ाम नहीं होगा, बट इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि पक्का एग्ज़ाम नहीं। आप डीएसएसबी का मालिक मैं भी नहीं हूँ, तो इसलिए इतनी भी क्लैरिटी नहीं दे सकता। सर जो भी एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आए स्पेशल एजुकेशन टीचर की वो प्लीज़ बता देना। डेफिनेटली सौ प्रतिशत स्पेसिफिक वीडियो बना दूंगा अगर इतनी क्लैरिटी होगी तो, ठीक है ना। हाँ, थैंक यू सो मच सभी का, और आप लोगों का विश्वास है। बड़ा छोटा सा परिवार है बट बहुत सुखी परिवार है हम लोगों का, है ना। तो this BITS YUVA family, I am proud of it. और आप लोग जिस लेवल की मेहनत कर रहे हैं और जैसा प्रीवियसली रिजल्ट दिया है और जिस तरीके से अभी लगे पड़े हैं, मतलब I am proud of my kids. और उन्होंने हर कदम इसको सराहा है, हमारे साथ में रहे हैं। तो लेट्स डू डू दिस. मतलब कल गुड न्यूज़ है पक्का। हाँ किरण, मेरी जानकारी के हिसाब से तो दस दस अक्टूबर थी डेट। एक आध दिन लेट हो जाए तो मैं कह नहीं सकता, मैंने वीडियो नहीं बनाया <laughs> पब्लिकली इसीलिए, क्योंकि आ, मतलब ऐसे बोर्ड्स जो कि सात आठ महीने से होल्ड पे रखे हुए हैं बच्चे को, ओ, उसके लिए मैं क्या कहूँ। और मैं आ, मतलब मेरे को अगर इससे क्लैरिटी भी होती है तो मुझे वो आ, मतलब फेम तो चाहिए नहीं जो कि डेट्स को अनाउंस करके मिलती है कि इनके पास इन्फॉर्मेशन है। फिर इन्फॉर्मेशन मेरे बच्चों के लिए होती है, मैं पहले ही दे चुका था आप लोगों को। और हाँ, कभी ऐसी इन्फॉर्मेशन होगी तो डेफिनेटली आपके लिए होगी, बट जनरली मैंने एक वीडियो बनाई थी जिस दिन मेरे पास इन्फॉर्मेशन आई थी, और आज भी उसका थंबनेल लगा हुआ है कि केवीएस का रिज़ल्ट कब आएगा, बट <laughs> कभी हिम्मत नहीं हुई मेरे पास में उस वीडियो को बनाने की, एंड मैंने उसको एज इट इज़ प्राइवेट कर दिया और कभी मैंने वो लाइव लिया भी नहीं, आ, क्योंकि मुझे नहीं पता कि कैसे डील किया जाता है ऐसी सिचुएशन से कि जब आपने किसी चीज़ की इन्फॉर्मेशन दी हो और वो अगर थोड़ी सी भी ऊपर नीचे हो जाए। तो इसलिए हाँ, एक विनम्र और बहुत ही कैजुअल वे में बता रहा हूँ कि दस अक्टूबर की डेट थी जो कि हमारे पास थी। मैंने ये उस दिन जब मैं पब्लिकली आपसे केवीएस के बारे में डिस्कशन कर रहा था, बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर बहुत सारे कमेंट भी किए थे और उन्होंने कहा कि नहीं नौ तारीख को तो इंटरव्यू चालू है और फलाना ढिमाकना। लाइव ही किया था मैंने सेशन जो वर्कशॉप को लेकर के था, तो मैंने कहा था कि नहीं दस तारीख के पास पास आएगा रिज़ल्ट, दस तारीख को रिज़ल्ट है। और आज भी मैं उस चीज़ पे कायम हूँ क्योंकि मेरे पास इतनी इन्फॉर्मेशन है। लेकिन ये पक्की बात है कि दस तारीख अगर मेरे पास डेट है तो वो एक दो दिन आगे हो सकता है शायद, इसीलिए उतनी कंफर्म भी नहीं है कि मैं कोई भारत सरकार तो हूँ नहीं दोस्तों, है ना। कोशिश है कि आ, एक छोटे से परिवार को एक बेहतर तरीके से संजोया जाए। मजबूरी है हमारी, एक आ, एक चीज़ से बंधे हुए हैं कि फीस लेनी पड़ती है आप लोगों से पढ़ाने के लिए और उस चीज़ से जुड़े रहने के लिए। बट याद याद रखिएगा एक बात को कि फीलिंग अभी भी बड़ी मज़ेदार है और बड़ी ज़बरदस्त है और वो जो कनेक्शन है वो बना हुआ है और आप लोगों ने इस बात को सराहा है। That is I am I am thankful to you. परसों ग्यारह तारीख को आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा कुछ ना कुछ एस से संबंधित, कुछ फाइनल। वैसे तो अच्छी इन्फॉर्मेशन है बट फिर भी एक क्लैरिटी की <laughs> ज़रूरत है, ठीक है ना। उसके बाद में हेलो सर, कैसे हैं आप? एकदम बहुत बढ़िया, आप बताइए कैसे हैं? फैमिली तो इंक्रीज़ होगी, हाँ वो भी ज़रूरी है। सर कल K V S special education teacher की वैकेंसी की हियरिंग है, वैकेंसी आने के चांसेस हैं सर के वी एस में स्पेशल की? हाँ स्पेशल की वैकेंसी के चांसेस हैं, बहुत अच्छे चांसेस हैं एंड यस हम लोग अच्छी तैयारी करेंगे और बेहतर रिजल्ट उधर भी आएगा। पी आई की क्लास डेली नहीं हो रही है? नहीं, डेली नहीं हो पा रही है क्लास क्योंकि उतना समय नहीं होता है। हाँ sixteen two point three के subscriber, congratulation sir, same to you. हम लोगों ने यात्रा बहुत एक छोटे मार्जिन से चालू की थी और मेहनत की है और आप लोगों ने you are you guys are real plinth and pillar to this institution and uh, these values. So this slow growth, this tortoise um, walk um, really thrills me. ये मुझे बड़ा um, मज़ा देती है और मुझे बड़ा इसमें इसमें आनंद आता है। तो हाँ, good evening sir, how are you? एकदम बढ़िया। चलिए शुरुआत करते हैं, आते हैं मुद्दे पर, थोड़ा क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं, मज़ेदार है session. Which one of the, अच्छा एक चीज़ बता दूं आपसे कि वो जो प्रीवियस पेपर था वो डन हो चुका है नेट का, ईवीजीसी का साथ साथ पेपर चल रहा है। ये सबसे रीसेंट पेपर है psychology नेट का, ठीक है, तो आज से शुरू हो रहा है। Which one of the following area is not located in the temporal lobe? एक मिनट मैं इसको हटा ही दूं, ये आज मुझे पता नहीं क्यों परेशान कर रहा है बहुत ज़्यादा। हाँ, which one of the following area is not located in the temporal lobe? कौन सा टेम्पोरल लोब में लोकेटेड नहीं है? Area for perception of body sensation such as heat, cold, touch, pressure and pain. Area मतलब ऊष्मा, शीत, स्पर्श, दाब और पीड़ा जैसे शारीरिक संवेदन के प्रत्यक्षण का क्षेत्र। Area for perception of movement, recognition of faces, संचलन, प्रत्यक्षण और आदि की पहचान को करने का तरीका। ब्रोकाज स्पीच एरिया, ब्रोका का वाक क्षेत्र और प्राइमरी ऑडिटरी एरिया, प्राथमिक ऑडिटरी एरिया। हाँ, टॉर्टोइज वॉक मजेदार है हम लोगों की।
एग्ज़ाम नहीं हुआ तो एस का तो से प्रिपरेशन कंटिन्यू रखेंगे सर, बिकॉज फिर तो एग्ज़ाम मई जून में होगा। हाँ बिल्कुल जी, इसीलिए हम जो रेगुलरिटी में क्लास ले रहे हैं उसको थोड़ा सा कम कर देंगे अगर ये हो गया तो। सर ये भी कंफर्म करना कि बीस बजे बाईस, हाँ ऐसे ही कुछ प्रॉब्लम है, वरना मैं इन्फॉर्मेशन तो अभी दे देता दोस्तों आप लोगों को, ठीक है ना। रुक जाइए, थोड़ी और क्लैरिटी हो जाएगी तो ठीक रहेगा। ईवीजीसी का रिज़ल्ट कब तक आएगा? हाँ मैं भी इंतज़ार कर रहा हूँ। <laughs> एग्ज़ाम का रिज़ल्ट वैसे तो जो सुन रहे थे वो तो था सितंबर अक्टूबर बता रहे थे, तो इंतज़ार में ही है, देखिए क्या होता है। देखिए इस क्वेश्चन को हर वो स्टूडेंट गलत करेगा जो कि इंफॉर्मेशन को पार्शियली लेगा, या कुछ ऐसी बुक्स हैं जो कि पार्शियली ही इंफॉर्मेशन को मेंशन करती हैं। इंफॉर्मेशन को जिसने गहनता से तरीके से लिया होगा वो सब इसे ठीक करेंगे। क्वेश्चन है इस जगह पे, Broca walk area, Broca walk area यानी ब्रोका स्पीच एरिया बेसिकली कहां पे होता है? ये ये फ्रंटो टेम्पोरल में होता है। तो जिसने सिर्फ फ्रंटल लोब पढ़ा होगा वो सब गलत करेंगे क्योंकि उन्होंने टेम्पोरल नहीं पढ़ा। तो फ्रंटो टेम्पोरल में होता है, यानी फ्रंटल भी ठीक होगा और टेम्पोरल भी ठीक होगा, ये सही है। यूनिटी और इंटरसेक्शन का नियम लागू होगा। प्राइमरी ऑडिटरी एरिया बिल्कुल सही बात है, प्राइमरी ऑडिटरी एरिया टेम्पोरल होता है, प्राइमरी विजुअल एरिया ऑसिपिटल होता है। Area for the perception of movement and recognition of faces, चेहरे को पहचानने और मूवमेंट का एरिया डेफिनेटली, क्योंकि ये कहां से आ रहा है, या वेस्टिबुलर सेंसेस से, और जो सिमेंटिक मेमोरी बनती है उससे जुड़ा हुआ, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा, बिल्कुल सही है, फर्स्ट होगा इसका आंसर। ये हीट, कोल्ड, टच, प्रेशर, ये सब पैराइटल लोब का काम है, ठीक है ना। इतना मूड हो गया है सर, ये सुनकर एग्जाम नवंबर में नहीं होगा, मूड ऑफ हो गया, मैं ये सोच रहा हूँ ये ऐसा ही होगा। क्यों sir, but want to ask, आजकल इंस्टीट्यूट की दिनचर्या क्या है आपकी, अवेलेबिलिटी एंड टाइम? दिनचर्या तो ऐसी है कि मुझे लग रहा है कि आ, कुछ चार या पांच सेशंस होते हैं, कभी चार होते हैं और कभी पांच होते हैं, तो फोर थर्टी तक का टाइम वेस्ट होता है जनरली, और फोर थर्टी के बाद मैं निकल जाता हूँ, क्योंकि फिर उसके बाद में क्लासेस यहाँ से होती हैं घर से, जो कि ऑनलाइन बैच चलता है। तो yes, four thirty is the right time.
जी सर, मेरा तो कोर्स ख़त्म हो गया, हो जाएगा दिसंबर में ही। अच्छा sir, it's bad news for me कि एग्ज़ाम नवंबर में नहीं होगा। I really wish sir exam मई जून में ना जाए। हाँ जी सर, मूड ऑफ हो गया है sir, it's type, I can understand. बहुत सारे लोग हैं जिनका कि मूड ऑफ हो गया है, और हमारे प्रीवियस बैचेस के और जो कंटिन्यू बैचेस हैं, ज़्यादातर जो बच्चे हैं उनका मानना है कि एग्ज़ाम जल्दी से जल्दी हो जाना चाहिए, देर नहीं होनी चाहिए। One sports psychologist wanted to carry out a biological study, biographical study by writing and recording the experiences of hockey legend. This is an example of dash approach. Hockey legends के बारे में बायोग्राफिकल स्टडी करना चाहता है कोई एक साइकोलॉजिस्ट, तो ऐसी स्थिति में उसे स्टडी कैसी करनी चाहिए? फिनोमेनोलॉजिकल, एथनोग्राफिकल, नैरेटिव स्टडी और ग्राउंडेड थियरी अप्रोच। अब ये आपको पता है कि ग्राउंडेड थियरी अप्रोच के अंदर कोई बेसिकली कोई फ्रेमवर्क नहीं होता, लेकिन ग्राउंडेड थियरी ऐसी जगह पे की जाती है जहां पे एथनोग्राफी जैसी स्टडी हो सकती हो। फिनोमेनोलॉजिकल स्टडी किसी पर्टिकुलर फिनोमिना के लिए होती है, एथनोग्राफिक स्टडी डेफिनेटली एक ग्रुप ऑफ लोगों के लिए होती है, एक कॉमन फैक्टर के लिए होती है। यहाँ पे तो हॉकी लेजेंड्स अपनी कहानी सुनाएंगे, इससे बायोग्राफी आएगी, तो ये नैरेटिव स्टडी होगी। कौन सी होगी? नैरेटिव स्टडी होगी। अभी वर्तमान में 2000 वर्ष 2000 के बाद नैरेटिव स्टडीज की संख्या बहुत ज्यादा और बहुत तेजी से बढ़ी है, राइट। तो क्यों बढ़ी है उसका भी कारण है, अभी डिस्कस कर लेंगे आपसे। Efforts to cope with the knowledge that we will die is known as. हर किसी को ये इंफॉर्मेशन मिलना और ये गह, ये ग्रहण कर पाना कि भाई हम मरने वाले हैं। अब ये स्टडी, ये आपके अंदर जब थॉट प्रोसेस आता है कि आप मरने वाले हैं, तो how you deal with death, right, तो उसे क्या कहेंगे? Magical thinking, terror management, planning fallacy, availability heuristic. अब ये मैजिकल थिंकिंग का जो कॉन्सेप्ट है ये कॉग्निटिव थियरी का है, और magical thinking I have told you already, taught you well. Planning fallacy again Daniel Kahneman का भी काम है इस पे, वैसे तो बहुत सारे लोगों का है। प्लानिंग फैलेसी मतलब कि जो आपने सोचा हुआ है वो नहीं होता है, तो इस केस में क्या होता है? तो अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक यानी कि जो अवेलेबल है आपके पास नॉलेज, उसी से आप एक शॉर्टकट मार लेते हैं किसी चीज को जनरलाइज करने का, दैट इज अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक। और यहां पे क्या होगा? टेरर मैनेजमेंट। टेरर मैनेजमेंट जो आपके अंदर जो टेरर की भावना होती है उसको कैसे मैनेज करना है, वो टेरर मैनेजमेंट होता है। जी बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे आंसर आएगा टू। अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक नहीं होगा। अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक क्या होता है? अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक होता है लिमिटेड, लेकिन जब आपको डेथ के बारे में पता चलता है तो ये अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक नहीं होता, बल्कि ये एक, एक ऐसी नॉलेज होती है जो यूनिवर्सल है। ध्यान रखिएगा, जो भी यूनिवर्सल इंफॉर्मेशन होती है, जैसे सूर्य पूर्व से उगता है, इसे इसका एक भी नेगेटिव साइन नहीं है। और आप अपने आसपास जो परिवार देख रहे हैं उसमें धीरे धीरे जो समझ बनती है that every house has seen so many deaths, यानी पीपल आर गेटिंग डिसअपियर्ड। ये जब इंफॉर्मेशन मिलती है, इसके अंदर बच्चे की बात नहीं कर रहा, इसमें बात कर रहा है कि इस नॉलेज से आप कोप कैसे करते हैं। ये जो कोपिंग मैकेनिज्म होता है ये टेरर मैनेजमेंट कहलाता है। सर फिर टेस्ट सीरीज लेना भी सही रहेगा? नहीं, अगर नवंबर में नहीं होगा एग्जाम तो बिल्कुल सही नहीं रहेगा। मेरे हिसाब से टेस्ट सीरीज फिर आपको जनवरी के बाद सोचना चाहिए, ठीक है। दो, दो दिन रुक जाइए, कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। हाँ, the structural component of collective unconscious कह रहा है, ध्यान रखिए स्ट्रक्चरल कंपोनेंट क्या होगा, जो कि कार्ल गुस्ताव युंग ने कलेक्टिव अनकॉन्शियस की बात की थी, उसको उन्होंने किस चीज से, किन अलग-अलग नामों से स्ट्रक्चरल कंपोनेंट को समझाया है। Archetype, imagos, creative ego, libido और डोमिनेंस। फटाफट से बता दीजिए, फटाफट से बता दीजिए। A E C, B C D, A B C D, A B E. Answer बहुत सही है आंसर। इसका आंसर होगा आर्कटाइप, इमेगोज और डोमिनेंस। क्रिएटिव ईगो का कॉन्सेप्ट किसने दिया है? ये अल्फ्रेड एडलर से होकर के आता है और लिबिडो का कॉन्सेप्ट फ्रॉइड से होकर के आता है। ऐसे भी आंसर ढूंढा जा सकता है। दूसरा तरीका क्या है, आर्कटाइप तो दिया ही गया है, तो आपको ढूंढना है ए कहां पे है। इमेगोज डेफिनेटली हमने इसकी बात की हुई है, बात तो डोमिनेंस की भी की है, लेकिन ये दोनों आपको मिल गए ए बी। अब आपको ए बी का कॉन्सेप्ट देखना है कहां कहां पे है। ए बी सी और डी, सी का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा तो एक यस और एक नो और आपका काम बन जाएगा, राइट। तो आंसर क्या हो गया, फोर हो गया दोस्तों।
Next is which of the following are true about multiple regression. अब जिसने आ, जिसने सिर्फ एक क्लास भी मल्टीपल रिग्रेशन की ली हो वो भी इसको ठीक मार देगा। पहली लाइन क्या बताई थी? It is a linear regression, बिल्कुल सही बात है, लीनियर होगा रिग्रेशन, रिग्रेशन नॉन लीनियर नहीं होता है, है ना। There are more than one criterion, ये आपको बताना है। There are more than one predictor, हाँ ये भी आपको बताना है। And it does not have intercept constant. चलिए मैं आपकी हेल्प कर देता हूं। ए इज करेक्ट, ये तो करेक्ट है। अब A is correct, B C D में से आपको ढूंढना है मल्टीपल रिग्रेशन के लिए कौन सा सही है। फटाफट से आंसर कीजिए। हाँ, मतलब जिसने स्टार्ट्स पढ़ा है, मल्टीपल रिग्रेशन किया है, वही खेल सकते हैं इस प्रश्न में तो। बहुत बढ़िया यार, विशाल निफारिया और अर्चना बंसल ने और दीप्ति गुप्ता ने आंसर किया है। और ये तो बहुत बड़ी बात है कि अगर ए और सी ढूंढ पा रहे हैं आप तो, क्योंकि इसका मतलब आपने ध्यान से पढ़ा है। वन क्राइटेरिया होता है, there are more than one criteria नहीं, only one criteria at a time. Regression किस लिए निकाला जाता है? रिग्रेशन निकाला जाता है प्रेडिक्ट करने के लिए। मल्टीपल रिग्रेशन के अंदर क्या होता है? There are more than one predictor, इसीलिए इसको बोला जाता है मल्टीपल रिग्रेशन। जब सिर्फ एक प्रेडिक्टर होगा, लिख लीजिएगा, नोट डाउन कीजिएगा, जब सिर्फ एक प्रेडिक्टर होगा तो उसे लीनियर सिंगुलर रिग्रेशन या लीनियर रिग्रेशन बस बोला जाता है, मल्टीपल रिग्रेशन नहीं बोला जाता। लीनियर रिग्रेशन के रूप में याद रखते हैं हम मल्टीपल रिग्रेशन को, लेकिन इसके अंदर सिर्फ एक क्राइटेरिया होता है, याद रखिएगा, सिर्फ एक क्राइटेरिया होता है और इसके अंदर एक इंटरसेप्ट कांस्टेंट होता है, यानी कोई एक ऐसा कांस्टेंट फैक्टर जो इंटरसेप्ट कर रहा है, जो इंटरवीनिंग वेरिएबल के रूप में काम कर रहा है, तभी तो आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं। मुख्य काम क्या होता है रिग्रेशन का? प्रेडिक्ट करना। किसने दिया था रिग्रेशन का फॉर्मूला? हाँ, कह सकते हैं ऐसा भी। बताइए किसने दिया था रिग्रेशन का फॉर्मूला, ये भी जरूर बताइएगा।
There are three types of post modern therapies, which out of the following is not a part of post modern therapy. Post modern therapy के तीन प्रकार हैं। कार्ल स्पीयरमैन ने नहीं दिया था, नहीं नहीं, पहली बात तो कार्ल पियर्सन है और चार्ल्स स्पीयरमैन है, तो वो दोनों मिक्स हो गए, लेकिन ये उसने नहीं दिया था, ये कार्ल पियर्सन के टीचर ने दिया था। हाँ हाँ, कोई इशू नहीं। तो ये कार्ल पियर्सन के टीचर ने दिया था। सनी रोहिला बेटा मुझे नहीं पता अभी कि कब तक वैकेंसी आएंगी, अभी बहुत सारे रोल ओवर्स हैं जो पुराने चेयरमैन जाने हैं, नए चेयरमैन आने हैं। डीएसएसबी के काम थोड़े से इसलिए विविधित हो रहे हैं, उसके अंदर व्यवधान पड़ रहा है। तो हाँ, कार्ल पियर्सन स्टूडेंट थे सर फ्रांसिस गाल्टन के, और सर फ्रांसिस गाल्टन है जो कि स्टैटिस्टिक्स के फादर भी कहे जाते हैं, फादर ऑफ यूजेनिक्स के अलावा। यहाँ पे फील्ड बेस्ड थेरेपी जो होती है, क्षेत्र आधारित उपचार, ये तो बहुत पहले थेरेपी दी गई थी शुरुआत में, लेकिन solution focus therapy, narrative therapy और कोलैबोरेटिव थेरेपी, ये तीन प्रकार की थेरेपी पोस्ट मॉडर्न थेरेपी कहलाती हैं। Post modern therapy post structuralist therapy होती हैं, यानी कि इसमें एक दिया गधा दिया गया बंधा हुआ एक एरिया नहीं होता, बल्कि सभी एरियाज को एक दूसरे के साथ में मिक्स किया जा सकता है। नई सिचुएशन को नए तरीके से डील करने का जो माध्यम है उसी को पोस्ट मॉडर्न अप्रोच कहा जाता है। इसके अंदर जो तीन थेरेपीज आती हैं, अब हम बता देते हैं आपको नैरेटिव थेरेपी को लेकर के जो मैंने बताया आपको कि बाद में बात करेंगे। पोस्ट मॉडर्न या पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट थेरेपीज कहा जाता है इन्हें। इसमें सॉल्यूशन फोकस थेरेपी जो मैंने पहले ही आपको स्टीव डी सजर और इंसू किमबर्ग के रूप में करवाई है, इन दोनों ने इसको दिया था। नैरेटिव थेरेपी जो कि माइकल वाइट और डेविड एप्स्टॉन ने दी थी, और कोलैबोरेटिव थेरेपी जो कि हैरी गुलीजियन और हार्लिन एंडरसन ने दी थी। हो सकता है कि अगली बार इन तीन थेरेपी को ही एक तरफ थेरेपी और दूसरी तरफ इन्हें देने वालों के नामों को डिस्कस कर दिया जाए, क्योंकि सॉल्यूशन फोकस थेरेपी बहुत बार पूछी जा चुकी है, ये कुछ दो नए हैं। ठीक है, कोई नहीं, जब नाक बचानी होगी अब सब काम हो जाएंगे। Thank you sir.
ठीक है, ठीक, बहुत बढ़िया। तुम्हें नाक बचाने की ज़रूरत नहीं है, you are achiever and one must appreciate that. कभी कभी अपने बारे में नार्सिसिस्टिक होना, अपने आप को सेल्फ लव करना, अपने आप को अप्रिशिएट करना, ये ज़रूरी होता है। तो हमेशा इसको नकारते मत रहो। तुमने जो अचीव किया है वो बड़ी चीज़ है। तो दुनिया जहान में एक अचीवमेंट की जो वैल्यू होती है और जिस तरीके से उसे किया जाता है, जिस तरीके से अप्रिशिएट किया जाता है, वो सब आपने अपनी अचीवमेंट के लिए किया है, आपने मेहनत की। आपकी अचीवमेंट किसी को डेडिकेटेड नहीं है, आपकी अचीवमेंट आपकी मेहनत को डेडिकेटेड है। And first attempt and among the toppers, that is one of the best thing Deepti. So you must appreciate yourself, है ना। और यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है, ज़रूरी नहीं कि ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, बट ग्राउंड लेवल पे आप वर्क कैसा करते हो वो रियलिटी होती है आपकी। तो I always appreciate that and that is good thing. You will always be an inspiration for all those students who are working and who need to work better. The emergence of the Oedipus and castration complexes are the chief events of which of the stages of development in Freudian theory? Freud की थियरी में कास्ट्रेशन एंजाइटी या कास्ट्रेशन कॉम्प्लेक्सेस और ऑडिपस कॉम्प्लेक्सेस की शुरुआत कहाँ से होती है, कौन सी स्टेज में? Oral stage, anal stage, phallic stage और जेनाइटल स्टेज। आसान है प्रश्न तो, इसका तो सभी की तरफ से आंसर आना चाहिए। कुछ हाँ, कुछ दो दर्जन से ज़्यादा लोग हैं तो इतने आंसर भी आने चाहिए। टाइम दे देता हूँ जी। आंसर है फैलिक स्टेज, बिल्कुल सही आंसर दिया है आप लोगों ने। अगले प्रश्न पे चलते हैं। नीचे दो टर्म दी हुई है और फिर स्टेटमेंट को लेकर के क्वेश्चन है। पहली टर्म है motivation is the condition that energizes behaviour but gives no direction. अब अगर आप सौंदरा सिजराली खोल लीजिए, ए के सिंह खोल लीजिए, कम से कम ये दो किताबें तो कंफर्म्ड हैं हिंदी मीडियम के लिए और इंग्लिश मीडियम के लिए बताई मैंने। बैरन उतने क्लियर तरीके से नहीं करता, लेकिन फिर भी उसके अंदर जाकर के ये लाइन लिखी हुई है। फेल्डमैन पासर स्मिथ की बात कहनी गलत ही होगी क्योंकि वो डेफिनेटली इस बात को एक्सप्लेन करते हैं। उससे ऊपर की कोई भी बुक होगी तो वो तो पूरे एक्सप्लेनेशन में कम करती है। अगर।
Motivation in psychology, theories of motivations in psychology and introduction of motivation in psychology by Sage publication, उसकी बात करें तो डायरेक्शन पे पूरा एक चैप्टर है जिसमें कि कहा गया है कि डायरेक्शन जो होते हैं वो टारगेट्स होते हैं, जो टारगेट्स हमें किसी एक प्रोसेस की तरफ आगे बढ़ाते हैं, इसलिए ये लाइन तो है भाई 100% गलत। मोटिवेशन स्टेट्स अराइज ओनली, क्या कहा गया था? ओनली जो है वो एक रेड कॉर्नर नोटिस है, ध्यान रखिएगा, from external incentive. External incentive से क्या होता है? रिइंफोर्समेंट होता है, मोटिवेशन नहीं होता, इसलिए ये भी गलत है। तो जिस किसी ने भी इसका आंसर दिया है तो वो आंसर है सही। प्रमिला मनीषा का आंसर है ठीक जी। Glad sir you always acknowledging me in very warm manner, really feel obliged. Thank you sir for making believe in my academics and learning, but down to earth must be, I can understand. मज़ेदार, आपने बहुत मेहनत की है और आ, ये जो ये जो अचीवमेंट्स होती हैं ये आपके लिए वो स्पाइडरमैन का काम करती है ना, bigger power comes with bigger responsibility. And मज़ेदार ये है that I proud that yes you can take that responsibility and you can go with that thing. और जब हम जब हम बहुत शुरुआत से जेनेसिस से किसी चीज़ को देख रहे होते हैं और उसका ओवर द पीरियड जो डेवलपमेंट होता है वो देख रहे होते हैं, और फिर जब वो अचीवमेंट होती है तो बड़ा मज़ा आता है। और आज तो हज़ारों स्टूडेंट हैं जो कि आपसे इंस्पिरेशन ले रहे हैं, जो कि कमेंट्स कर रहे हैं, जो कि बताते हैं कि किस तरीके से आ, वो जो आपकी जो लाइफ की जर्नी है वो उनके सामने ट्रुथफुली वो विषय रखती है। तो that is a big thing. हाँ, स्टेटमेंट वन और statement two both are incorrect, बिल्कुल सही आंसर है। Next, monozygotic twins are called fraternal twins, बड़ी बढ़िया बात है। Who share half of their genes, both members of the twins may be male और फीमेल। सही है गलत है? रीजन है dizygotic di dizygotic twins develop two different eggs and share the genes like a brother and sister. One of the twins may be male and the other one may be a female. बात सही है या बात सही नहीं है? क्वेश्चन ये है, बताइए जल्दी से, कौन सी बात सही है और कौन सी बात सही नहीं है? रीजन तो करेक्ट है, चलो बढ़िया बात है। और ये बता दीजिए कि एसर्शन करेक्ट क्यों नहीं है, क्योंकि इसका आंसर होगा फोर।
इसका आंसर होगा four. Both statements are incorrect. अच्छा, ये पहले वाले के लिए रीजन तो करेक्ट है लेकिन एसर्शन करेक्ट नहीं है, और एसर्शन करेक्ट क्यों नहीं है ये बताना है आपको। फटाफट से बताइए भाई। तीन सेक्शन है। Monozygotic twins are called fraternal, ये हो गया one. Who share half of their genes, ये हो गया two. Both members of the twins may be male और मे बी फीमेल, ये हो गया तीन। आपको बताना है इन तीन में से कौन सा गलत है, कौन सी लाइन गलत है। अगर आपको समझ आती है ये बात तो ये समझाना पड़ेगा आपको कौन सा गलत है। <laughs> नहीं भाई, ये कह रहा है देखो half of the gene, half of the gene नहीं, आइडेंटिकल होते हैं उनके जीन्स क्योंकि वो सेम एग में होते हैं। तो यही दूसरे वाला जो सेक्शन है इसका वो गलत है, बाकी दोनों बिल्कुल सही हैं। ये समझ भी तो बनानी है मोनोजाइगोट और डाइजाइगोट के लिए आपको अगली बार क्वेश्चन को प्रिपेयर करने के लिए। Simple skills develop in infant separately and independently and later develop into more complex skills. Which governing principle of the growth is applicable here? शुरुआत में जो हमारे अंदर स्किल होते हैं वो सिंपल रूप में डेवलप हो जाते हैं, अलग-अलग होते हैं, सेपरेट होते हैं, लेकिन बाद में चल करके वो और कॉम्प्लेक्स होते जाते हैं। ये कौन सी थियरी बताती है? प्रॉक्सिमोडिस्टल नहीं, ये तो सेंटर टू दूर जाते हुए होती है। सिफालोकॉडल सिर से पांव की ओर होती है। प्रिंसिपल ऑफ हायरार्किकल इंटीग्रेशन बिल्कुल हो सकती है। Principle of independence of the system may be. Answer बताइए सर। टीजीटी स्पेशल एजुकेशन का पेपर कब होगा? आप लोग जिस वक्त ज्वाइन करते हो उसी वक्त आपको लगता है कि सबसे पहले आपके क्वेश्चन को ही आंसर बता दिया जाए। हो सकता है कि सेशन पहले से चल रहा हो, उसको देख लीजिएगा, इतना तो ओनस आप ले ही सकते हैं। प्रिंसिपल ऑफ हायरार्किकल इंटीग्रेशन या principle of independence of the system. Independence of the system यानी कि कोई एक स्किल दूसरे स्किल से थोड़ा डेवलप डिफरेंट होता है। प्रिंसिपल ऑफ हायरार्किकल इंटीग्रेशन क्या होता है? कोई एक पर्टिकुलर इमोशन किसी दूसरे इमोशन, किसी तीसरे वर्क, किसी चौथी थॉट, इसके रूप में डेवलप होता है और फिर क्या होते हैं, ये आगे जाकर के मर्ज हो जाते हैं एक दूसरे के साथ और ये एक कॉम्प्लेक्स इमोशन बन जाते हैं और फिर आप सेपरेट नहीं कर पाते कि आप खुश हो या दुखी हो। फिर ये भी आगे जाकर के क्या होते हैं, सेपरेट होने की बजाय ये दोनों के साथ में जुड़ जाते हैं और ये और ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते जाते हैं, मिक्स्ड होते जाते हैं। फिर आपको पता ही नहीं चलता कि आप खुश हो या दुखी हो। यही होता है ना एडोलसेंस में। इसलिए आंसर क्या होगा? प्रिंसिपल ऑफ हायरार्किकल इंटीग्रेशन। आगे की तरफ ये बढ़ते रहते हैं, इजी टू कॉम्प्लेक्स होते रहते हैं, पहले तक सेपरेट होते हैं और बाद में चल करके मुश्किल हो जाते हैं।
ठीक है जी, नहीं स्पाइरल वाला थियरी नहीं है, हायरार्किकल इंटीग्रेशन है। याद होगा आपको, जब मैंने आपको पढ़ाया होगा तो बताया होगा कि होते तो सत्रह प्रिंसिपल हैं, लेकिन मैं आपको नौ पढ़ा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि आपके पेपर में नौ ही आते हैं, पर ये पेपर नेट का है तो नेट वालों के लिए थोड़े से ज़्यादा प्रिंसिपल आते हैं। तो इनसाइड आउट मूवी देखिए, आपको ये हायरार्किकल सेक्शन लास्ट तक तो समझ में आ ही जाएगा। खैर ये वाली मूवी देख लेंगे तो उससे भी समझ में आ जाएगा। फिलहाल के लिए दोस्तों इतना ही। जैसा मैंने कहा कि स्पेशल एजुकेशन से संबंधित जो न्यूज़ होगी दो दिन के अंदर आपको मिल जाएगी, और अदर अगर कोई भी न्यूज़ होगी आपको पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, समय से पहले आपको अवेल कर दी जाएगी। बट इसको ऑन डिमांड मत सोचिए कि जब भी आप आएंगे आप कोई क्वेश्चन पूछेंगे तो उसका आंसर आपको ज़रूरी नहीं कि उसी वक्त मिल जाएगा, क्योंकि हो सकता है किसी सेशन में उस आंसर को दे दिया गया हो, तो उसको कंसीडर कीजिए। थोड़ी सी एम्पैथी रखिए हमारे लिए भी और एंजॉय कीजिए। अगर कोई अगर प्रश्न हो तो उसको कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। ये ज़रूर बताइएगा सेशन कैसा लगा। Thank you so much.